जय हिंद दोस्तों, मैं संदीप चौधरी स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार rojgar with ankit में। और दोस्तों समय हो चुका है आज की reasoning की क्लास का। उम्मीद है एक बार सभी लोग जल्दी से जल्दी शेयर करके आए होंगे और एक बार जितने लोगों ने लाइक नहीं किया लाइक करेंगे। गुड इवनिंग सभी के लिए, शुभ संध्या। बहुत शानदार, बहुत शानदार। जैसा कि आप सभी को पता है, जैसा कि आप सभी को पता है कि आज की जो क्लास होने वाली है, आज की जो हमारी क्लास होने वाली है दोस्तों, वो किसकी होने वाली है? dice की क्लास होने वाली है। यानी आज की क्लास में जो हम पढ़ रहे होंगे वो क्या पढ़ रहे होंगे? dice पढ़ रहे होंगे। dice मतलब क्या पढ़ रहे होंगे? पासा पढ़ रहे होंगे। बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा, बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा। और इस प्रकार से हम सवालों को कर रहे होंगे, इस प्रकार से हम सवालों को कर रहे होंगे कि हमारी घड़ी में दो सेकंड तब होंगी जब हम उससे पहले आंसर टिक कर रहे होंगे। बहुत शॉर्ट ट्रिक से हम सवालों को कर रहे होंगे, बिल्कुल बेसिक से समझ रहे होंगे। एक बार जल्दी जल्दी लोगों को जोड़ लेंगे, एक बार जितने भी लोगों को आप जोड़ सकते हैं जल्दी से जोड़ लेंगे। एक बार निश्चित रूप से समझने की कि बहुत साधारण लेवल से हम पढ़ेंगे। बहुत बढ़िया। विनीत पवार जी लेट नहीं है मेरे भाई, पता है ऐसा होता अभी जैसे आपकी पहले अभी जीएस की क्लास चल रही थी, तो जीएस की क्लास जैसे ही छूटेगी तभी तो स्टार्ट करूंगा। तो पांच दस मिनट आपको समझते हैं कि भाई क्लास में हो जाता है, क्योंकि अभी सर यहाँ क्लास लेके गए हैं तो अब मैं क्लास स्टार्ट कर रहा हूं। बात समझ में आ रही है? अब मैं यहां पर क्लास स्टार्ट कर रहा हूं। तो dice का मतलब क्या होता है दोस्तों? dice का मतलब होता है पासा। dice का मतलब होता है पासा। बात को ध्यान से समझना। अगर मैं बात करूं, कभी आपने सांप सीढ़ी का खेल तो खेला ही होगा। सांप सीढ़ी का खेल का मतलब हुआ कि आपने कभी वहां पर इस प्रकार की स्थिति देखी होगी। अगर आपने कभी सांप सीढ़ी के खेल में एक dice की स्थिति देखी हो तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि एक dice कुछ इस प्रकार का नजर आता है, कुछ इस प्रकार का नजर आता है। बोलो बात क्लियर है? क्या हमको dice ऐसा ही दिखाई देता है? बिल्कुल दिखाई देता है सर। ये dice ऐसा दिखाई देता है और इसे ही हम पासा बोलते हैं, इसे ही हम पासा बोलते हैं। लेकिन एक बात बताऊं, पेपर में ऐसा dice नहीं दिखाई देता। पेपर में हमको जो dice दिखाई देता है उसमें हमें केवल तीन सतह दिखाई देती है। पेपर में जो हमें dice दिखाई देता है उसमें केवल तीन सतह दिखाई देती है। कैसे सर? ध्यान से देखेंगे, जो पेपर में dice दिखाई देगा, जो पासा दिखाई देगा, वो केवल ऐसा दिखाई देगा जिसमें हमें केवल तीन सतह दिखाई देंगी। ओरिजिनल तो ये है, ओरिजिनल तो ये है, लेकिन लेकिन यहां पर जो मैं बात कर रहा हूं ये पेपर का dice है। सर सबसे पहली बात यह है कि हमें यहां पर यह dice पेपर के अंदर क्यों नहीं दिखाई देता? इसलिए नहीं दिखाई देता क्योंकि पासे में कुल मिलाकर छह सतह होती है। सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पासे में कुल मिलाकर छह सतह होती है। ये सारे के सारे पॉइंट मैं अभी लिखवा रहा हूंगा, लेकिन हमें पेपर में कितनी सतह दिखाई देंगी? केवल तीन सतह दिखाई देंगी। जो सतह दिखाई दे रही होंगी उन सतह के विपरीत पूछ रहा होगा। जो सतह दिखाई दे रही होंगी उनके विपरीत पूछ रहा होगा। अब मेरी एक बात ध्यान से सुनो, सबसे पहला पॉइंट मैंने क्या बोला? सबसे पहला और मुख्य पॉइंट है, इसे लिखेंगे, किसी भी पासे में सबसे पहला और मुख्य पॉइंट है, किसी भी पासे में कुल छह सतह होती हैं। बोलेंगे कितनी सतह? किसी भी पासे में कुल छह सतह होती है। कितनी सतह? छह सतह होती है। अब मेरी दूसरी बात ध्यान से सुनेंगे। तो पहला पॉइंट तो यह हो गया कि किसी भी पासे में कुल मिलाकर कितनी सतह हुई? छह सतह हुई। दूसरी बात सर, किसी भी एक सतह के विपरीत, पहले पॉइंट लिख देता हूं फिर समझाऊंगा, एक बार जल्दी से सभी लोग नोट डाउन करेंगे इस बात को। किसी भी एक सतह के विपरीत, किसी भी एक सतह के विपरीत, किसी भी, बिल्कुल बेसिक से पढ़ा रहा हूं, बिल्कुल ये मानकर कि आपको ज्यादा नहीं आता है। मैंने कहा किसी भी एक सतह के विपरीत, विपरीत केवल एक सतह होती है। किसी भी एक सतह के विपरीत केवल एक ही सतह होती है, यानी कोई भी सतह हो उसके विपरीत केवल कितनी सतह होगी? एक ही सतह होती है। इंपॉर्टेंट बातें हैं जो सवाल करने में मदद करेंगी। किसी भी एक सतह के विपरीत केवल एक सतह होती है, जबकि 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 शेष बची हुई, जबकि शेष बची हुई, शेष बची हुई चारों सतह, जबकि शेष बची हुई चारों सतह उस सतह की, उस सतह की पड़ोसी सतह होती है। उस सतह की कैसी सतह होती है? पड़ोसी सतह होती है। बात ध्यान से समझ लेना, मैंने क्या पॉइंट लिखवाया अभी इसे थोड़ा सा मैं समझाऊंगा, ध्यान से देखो। तो इसका मतलब है किसी भी एक सतह के विपरीत केवल केवल एक ही सतह होती है, जबकि शेष बची हुई चारों सतह उस सतह की पड़ोसी सतह होती है। मैं ये क्या पॉइंट लिखवाना चाह रहा था, बात को फिर से समझो। मानकर चलो मेरे हाथ में ये जो पेन है, मैं एक पल के लिए इसे एक dice मान लूं, हालांकि dice की स्थिति में तो है नहीं, लेकिन मान लेता हूं।
अब मुझे यह बताओ, इस पासे की जो ऊपरी सतह है, इस पेन की जो ऊपरी सतह है, क्या वो ये है जिस पर मैंने हाथ रखा हुआ है? बिल्कुल सर, इस पासे की ऊपरी सतह ये है जिस पर मैंने हाथ रखा हुआ है। अब बताओ इसकी विपरीत सतह कहां है? आप बोलोगे भैया इसकी विपरीत सतह नीचे होगी, इसका मतलब ऊपर वाली सतह के विपरीत सतह कहां होगी? नीचे होगी। तो मुझे यह बताओ पासे में कुल छह सतह होती हैं, लेकिन ऊपर वाली सतह के विपरीत हो गई नीचे वाली सतह। अब पासे में कितनी सतह और बच गई? चार सतह और बच गई। क्या वो चारों यही बच गई? ये जो साइड वाली है क्या यही बच गई? बिल्कुल सही बात है। इसका मतलब यह हुआ कि बाकी की बाकी सतह इसकी पड़ोसी सतह होंगी। कैसी होंगी? पड़ोसी। तो मैंने जो आपके सामने छह सतह लिखी थी, अगर मैं ध्यान से बताऊं तो वो कौन कौन सी छह सतह थी? सर हम बोलेंगे ऊपर एक सतह होती है ऊपर, और उसकी अपोजिट कहां होती है? नीचे। ऊपर वाली सतह की अपोजिट नीचे होती है, और आगे वाली सतह की अपोजिट कहां होती है? आगे वाली सतह की अपोजिट होती है पीछे, और दाएं वाली सतह की अपोजिट कहां होती है? दाएं वाली सतह की अपोजिट होती है बाएं। बोलेंगे क्लियर है? इसका मतलब यह हुआ पासे में कुल मिलाकर छह सतह हुई, आगे पीछे ऊपर नीचे दाएं और बाएं। मैं दो पॉइंट बता चुका हूं, पासे में छह सतह, किसी भी एक सतह के विपरीत केवल एक सतह, शेष बची हुई चारों सतह उसकी पड़ोसी सतह होंगी, पड़ोसी सतह होंगी। अब मैं आगे चल रहा हूं, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, एक बार सभी लोग जबरदस्त तरीके से शेयर करेंगे, बहुत शानदार तरीके से शेयर करेंगे। अब सभी के सभी बच्चे जो कॉपी में अगला पॉइंट लिखेंगे वो एकदम हेडिंग डालकर लिखेंगे, और मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। क्या पॉइंट है सर, आइए उसे जानते हैं। सबसे इंपोर्टेंट पॉइंट है तीसरा वाला, और यह पॉइंट है पासे में कभी भी, लिखेंगे इस बात को, यह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस पॉइंट को समझ गए तो कम से कम, कम से कम हम तीस प्रतिशत सवालों के आंसर इसी पॉइंट से देंगे। क्या पॉइंट है? पासे में कभी भी, पासे में कभी भी दो विपरीत सतह, पासे में कभी भी दो विपरीत सतह, दो विपरीत सतह ना तो एक साथ दिखाई देती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से लिखेंगे। पासे में कभी भी दो विपरीत सतह ना तो एक साथ दिखाई देती है, ना तो एक साथ दिखाई देती है, दिखाई देती है, तथा ना तो एक साथ दिखाई देती है तथा ना ही ना ही एक साथ छिपती है। ना तो एक साथ दिखाई देती है और ना ही एक साथ छिपती है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है दो विपरीत सतह ना तो आप एक साथ देख सकते और ना ही एक साथ छिपा सकते, ना तो एक साथ देख सकते और ना ही एक साथ छिपा सकते। पूरी बात लिखना दोस्तों, मैंने बोला पासे में कभी भी दो विपरीत सतह ना तो एक साथ दिखाई देती है तथा ना ही एक साथ छिपती है। इसका मतलब क्या है, थोड़ा सा ध्यान देंगे। इसका मतलब यह बन के आ गई, two opposite numbers can never be seen together and can never be hidden together in any dice. पासे में कभी भी दो विपरीत अंक ना तो एक साथ दिखाई देते हैं ना एक साथ छिपते। इस बात को जरा ध्यान से समझना, इस बात को जरा ध्यान से समझना मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। मैं ये कहना चाह रहा हूं, ध्यान से देखो, आपको मेरे इस हाथ की ये सतह दिखाई दे रही होगी। मुझे ये बताओ, आपको मेरे इस हाथ की ये सतह दिखाई दे रही होगी, लेकिन इसकी जो विपरीत वाली सतह है क्या आप उसे देख पा रहे हैं? आप बोलेंगे भैया पीछे वाली सतह हमको नहीं दिखाई दे रही। भाई आगे वाली सतह की विपरीत पीछे वाली सतह ही तो होगी, आगे वाली सतह की विपरीत पीछे वाली सतह होगी, लेकिन आप अगर आगे वाली सतह देख पा रहे हैं तो पीछे वाली सतह आपको नहीं दिखेगी। जब आप पीछे वाली सतह देखना चाहेंगे, बताओ देखना चाहोगे? अभी दिखा रहा हूं, देखो अगर मैं पीछे वाली सतह दिखाऊंगा तो मुझे ये dice घुमाना पड़ेगा, मुझे ये dice घुमाना पड़ेगा। अब ध्यान से देखना इस स्थिति को, जैसे ही पीछे वाली सतह आगे आ रही है और इधर से देखूं तो आगे वाली सतह पीछे जा रही है, और जिस दौरान कंप्लीटली पीछे वाली सतह आगे आ जाएगी उसी दौरान आगे वाली सतह पीछे पहुंच जाएगी। इसका मतलब यह हुआ अगर ये सतह देखोगे तो ये नहीं दिखेगी और ये देखोगे तो ये नहीं दिखेगी। बात समझ में आ रही है? पासे में कभी भी दो विपरीत सतह एक साथ ना तो दिखाई देती है और ना ही एक साथ छिपती है। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? बिल्कुल नोट्स बना सकते हैं योगेश जी, आप सभी नोट्स बना लें, इसीलिए ही तो इसीलिए ही तो मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूं, सारी बातें लिख लिख के बता रहा हूं, बिल्कुल नोट्स बना सकते हैं। इसका मतलब क्या है? अब अगला पॉइंट सुनेंगे, अगला पॉइंट सुनेंगे, ध्यान से सुनेंगे। पासे में कभी भी दो विपरीत सतह एक साथ ना दिखाई देती है ना छिपती है, ये बातें क्लियर हो गई है। अगर मैं बात करूं चौथे पॉइंट की, तो चौथा पॉइंट यह है कि पासे के कुल दो प्रकार होते हैं। कोई पूछे पासे के प्रकार तो बोलना पासे के कुल दो प्रकार होते हैं। कितने प्रकार? पासे के कुल दो प्रकार होते हैं, दो प्रकार होते हैं। सर सबसे बड़ी बात यह है कि हमें यह बताइए पासे के ये दो प्रकार कौन कौन से होते हैं, पासा दो प्रकार का क्यों होता है?
पासे के दो प्रकार जो होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, ध्यान से देखें। नंबर एक, यहां पर बोलूंगा नंबर ए पर आता है सामान्य पासा। नंबर ए पर कौन सा पासा आता है? सामान्य पासा आता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि सामान्य पासे का दूसरा नाम साधारण पासा भी होता है, साधारण साधारण पासा भी होता है। जबकि जो दूसरा टाइप बनता है वो बनता है मानक पासा। कौन सा पासा? मानक पासा बनता है। छाप के रखना, बिल्कुल छाप के रखना। पहला पासा सामान्य पासा होता है, दूसरा पासा मानक पासा होता है। अब एक बात और सुनना, सामान्य पासे का एक नाम और बताना चाहूंगा। अगर ये सामान्य पासा है और ये मानक पासा है तो मानक पासे का दूसरा नाम मान, मानक पासे का तो मानक पासा, लेकिन सामान्य पासे का दूसरा नाम गैर मानक भी हो सकता है, लिख लेना। इस बात को भी छाप के रखना कि इसका नाम गैर मानक भी हो सकता है। अगर ये स्टैंडर्ड है तो ये नॉन स्टैंडर्ड है, अगर ये मानक पासा है तो ये गैर मानक पासा हो सकता है। इसका मतलब बात यह बनकर आई कि पासे के कुल कितने प्रकार बन गए? दो प्रकार बन गए। नंबर एक कौन सा पासा आया? एक पासा आया सामान्य और एक पासा आया मानक। एक पासा आया सामान्य और एक पासा आया मानक। सामान्य पासे के दो नाम और हुए बच्चे, एक साधारण पासा, एक गैर मानक पासा। मानक पासे को मैंने मानक ही बोल दिया। अगर बात करूं इंग्लिश में, प्रथम जी बिल्कुल आप भाई, मैं सभी लोगों से कहना चाहूंगा, मैं सभी लोगों से कहना चाहूंगा, बार बार मत पूछो बेटा कि नोट्स बना ले सर, नोट्स बना ले। मैं कह रहा हूं आप नोट्स भी बनाओ, जबरदस्त तरीके से बनाओ, ये आपके भाई का वादा है। एक एक क्वेश्चन पेपर में यहां से फंसेगा। rojgar with ankit से जितना भी पढ़ाया जाएगा भाई साहब वो सब पढ़ेगा, सब सबका सब फंसेगा। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूं, सबका सब आएगा। वो अब लास्ट में जाके देख लेना दोस्तों, आपके नोट्स में से सारे क्वेश्चन निकाल के दिखा दूंगा कि कहां से क्या है। बात समझ में आ रही है? एक बार जल्दी से बताएंगे क्या बातें समझ में आ रही है। तो मैंने कहा यहां से पॉइंट बना, पासे के कुल दो प्रकार होते हैं। नंबर एक सामान्य पासा यानी साधारण गैर मानक बोल सकता है, और नंबर दो मैं बोल सकता हूं मानक पासा। सबसे बड़ी बात यह है कि अब इन दोनों पासों को जानने का समय आ गया है। अब इन दोनों पासों को जानेंगे कि इनका मैटर क्या है। जब मैं इन दोनों पासों को जानूंगा, सबसे पहले अपनी कॉपी पर आप लोग हेडिंग लिखेंगे। सबसे पहले अपनी कॉपी पर आप लोग हेडिंग लिखेंगे और पहली हेडिंग का नाम है सामान्य पासा। सामान्य पासा ध्यान से देखेंगे ये क्या बीमारी है, सामान्य पासा क्या है, कैसे हम समझेंगे कि ये दिया हुआ पासा सामान्य है, क्या कहते हैं, कैसे समझेंगे ध्यान से। सामान्य पासे के बारे में बताना चाहूंगा, ऐसा पासा, ऐसा पासा जिसकी, लिखेंगे दोस्तों जल्दी से, ऐसा पासा जिसकी।
किन्हीं दो, ऐसा पासा जिसकी किन्हीं दो किन्हीं दो नजदीकी सतहों का नजदीकी नजदीकी के लिए नजदीकी के लिए निकटवर्ती या पड़ोसी सतह भी बोल सकता है, ध्यान रखना। ऐसा पासा जिसकी किन्हीं दो नजदीकी सतहों का, दीपक जी, दीपक जी बहुत शानदार, राम राम भैया, राम राम जी। चलो अब ध्यान से देखेंगे। ऐसा पासा जिसकी किन्हीं दो नजदीकी सतहों का योग, किन्हीं दो नजदीकी सतहों का योग सात होता है। कितना होता है? सात होता है। सामान्य पासा कहलाता है, सामान्य पासा कहलाता है। अभी बताऊंगा कि क्या चीजें हैं। सामान्य पासा कहलाता है। दोबारा से देखेंगे मैं क्या बताना चाह रहा था। अगर मैं यहां पर आपके सामने एक dice बना दूं, अगर मैं आपके सामने एक dice बना दूं, इसका ये उदाहरण है, उदाहरण के तौर पर लिखना, इसका ये उदाहरण है, उदाहरण के तौर पर लिखना। अगर मैं यहां पर एक dice आप लोगों के सामने बना दूं, मैं यहां बोलूं तीन एक और यहां बोलूं चार, मैं यहां बोलूं तीन एक चार, ध्यान से समझ लेना, ध्यान से समझ लेना। मैंने कहा ऐसा पासा जिसकी किन्हीं दो नजदीकी सतहों का योगफल सात होता है, सामान्य पासा कहलाता है। मुझे एक बात बताओ, इन तीनों पास, इन तीनों नंबरों में यहां पर क्या क्या लिख रहा है? तीन लिख रहा है, एक लिख रहा है, चार लिख रहा है। मुझे यह बताओ दोस्तों, इन तीनों के तीनों नंबर में, इन तीनों के तीनों नंबर में पहले यह बता दो, क्या ये तीनों के तीनों नंबर एक दूसरे के विपरीत हो सकते हैं? आप कहेंगे ना भैया ना, क्योंकि आपने एक पॉइंट लिखवा रखा है, पासे में कभी भी दो विपरीत सतह ना तो एक साथ दिखाई देती है और ना ही एक साथ छिपती है। और अगर मुझे यहां पर ये तीनों नंबर एक साथ दिखाई दे रहे हैं तो ये आपस में आपस में विपरीत नहीं हो सकते। इसका मतलब ये विपरीत नहीं है तो पड़ोसी होंगे, क्योंकि दो क्वालिटी ही तो होती है, या तो विपरीत होगा या पड़ोसी होगा। अब एक बात बताओ, जब ये तीनों के तीनों नंबर आपस में पड़ोसी हैं, क्या मैं इनमें से आपसे यह बोल सकता हूं, क्या आपकी आंखों को, परिभाषा तो गई अलग साइड को, परिभाषा छोड़ो एक मिनट के लिए और दिमाग से बस ये सोचो, मैं डायरेक्ट बता रहा हूं गांव की भाषा में, आपकी आंखों को कोई से भी दो नंबर बचे, आपकी आंखों को कोई से भी दो नंबर यदि ऐसे दिखाई देते हैं जिनका योगफल मिलाने पर सात हो जाए, जिन्हें जोड़ने पर सात हो जाए वो पासा सामान्य पासा होता है। ऐसे नंबर कोई भी दो आपकी आंखों को दिखाई दे जिनका योगफल सात बन जाए, डिक्लेयर कर दो सामान्य पासा है। मुझे यह बताओ, जब मैं इस तीन को इस चार के साथ जोड़ूंगा, जब इस तीन को चार के साथ जोड़ूंगा तो क्या मुझे सात नजर आएगा? और इस सात ने यह सिद्ध कर दिया कि यह सामान्य पासा है, ये सामान्य पासा है। अब एक बात बताओ, ये मत सोचना कि सर, ये मत सोचना कि भाई साहब तीन और एक जोड़ लेंगे तो चार ही बनेगा, एक चार जोड़ेंगे तो पांच बनेगा। मेरे भाई कोई सी भी दो जुड़ जाओ, कोई सी भी दो जोड़कर सात बन जाओ, डिक्लेयर कर दो सामान्य पासा है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब ध्यान से देखेंगे, ये बात आप सभी को समझ में आ गई होगी। मैं अगले पॉइंट पर लेकर चल रहा हूं। सामान्य पासा सभी को क्लियर है तो एक बार थम्स अप करेंगे मेरे सभी दोस्त, एक बार थम्स अप करेंगे यदि सामान्य पासा क्लियर है। बहुत बढ़िया, एकदम शानदार, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, अगला क्या आता है? मानक पासा। अब एक बार मानक पासा देख लेते हैं। मानक पासा क्या है? जब मैं मानक पासे की बात करूंगा, हेडिंग लिखेंगे मानक पासा। अब हेडिंग लिखेंगे मानक पासा। कौन सा पासा? मानक पासा। लिखेंगे इसके बारे में। ऐसा पासा, भाई ऐसे काम नहीं चलेगा दोस्तों, एक हजार भी अभी लाइव नहीं हुए हैं दोस्तों। आपके होते हुए, आपके लिए इतनी मेहनत और उसके बावजूद अभी एक हजार लाइव नहीं हुए हैं। और आप चाहो तो बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ कितना भी कर सकते हो दोस्तों, लेकिन सबसे बुरी बात यह ना एक हजार लाइव हुए ना एक हजार लाइक हुए। दोस्तों एक बार जोरदार तरीके से सभी लोग शेयर करेंगे और आप इस नैया को जरूर पार लगाएंगे, थम्स अप करके दिखा देंगे वास्तव में भैया हम आपके साथ हैं और बेहतरीन तरीके से शेयर करेंगे, इस संख्या को बारह सौ पार लेकर जाएंगे दोस्तों। एक बार मेरे सभी दोस्त जल्दी से शेयर कर देंगे। ये रहा सवाल मानक पासा। ऐसा पासा लिखेंगे इसके बारे में, ऐसा पासा जिसकी, ऐसा पासा जिसकी कोई भी दो, ऐसा पासा जिसकी कोई भी दो नजदीकी सतहों का, कोई भी दो नजदीकी सतहों का, नजदीकी सतहों का योग सात ना हो। भाई पिछली बार क्या हो रहा था? पिछली बार योगफल सात हो रहा था, इस बार बोला योग सात ना हो। बहुत बढ़िया। ऐसा पासा जिसकी किसी भी, कोई भी दो नजदीकी सतहों का योग सात ना हो, मानक पासा कहलाता है। बोलेंगे कैसा पासा? मानक पासा।
कहलाता है। अभी ये अधूरी परिभाषा है, कृपया ध्यान देंगे, अभी ये अधूरी परिभाषा है। सर इसे पूरा बताओ तो पूरा क्या है? लेकिन लेकिन मानक पासे में लिखेंगे, आगे अगला पॉइंट लिखेंगे, लेकिन मानक पासे में, लेकिन मानक पासे में सभी, मानक पासे में सभी विपरीत सतहों का, मानक पासे में सभी विपरीत सतहों का, सतहों का योग सात होता है। योग कितना होता है? सात होता है। भाई ये तो घनी जबरदस्त बात हो गई, इसमें तो हमें परिभाषा लंबी याद करनी पड़ेगी ना, आपको केवल समझना पड़ेगा, आपको केवल समझना पड़ेगा। एक हजार के पार तो आपने पहुंचा दिए, लेकिन टारगेट बारह सौ का बोला था मैंने, टारगेट बारह सौ का बोला था, रोज तो रुकना नहीं है जब तक बारह सौ ना हो जाए। बहुत बढ़िया। तो मैंने क्या कहा, मैंने कहा, मैंने कहा कि यहां पर जब मैं देखूंगा, मैं यहां पर जब देखूंगा तो यह क्या कह रहा है, ऐसा पासा जिसकी कोई भी दो नजदीकी सतहों का योग सात ना हो, लेकिन मानक पासा कहलाता है। चलो, लेकिन मानक पासे में सभी विपरीत सतहों का योग सात होता है। बहुत बढ़िया। अब ध्यान से देखना, अब ध्यान से देखना, इसका उदाहरण मैं यहां पर लिख रहा हूं बच्चे, कृपया ध्यान से देखेंगे क्या बीमारी है, कैसे पता चलेगा। मुझे बताओ, मैंने dice बनाया, अगर मैं यहां पर लिखूं तीन, यहां पर लिखूं एक, यहां पर लिखूं पांच, मुझे एक बात बताओ, बस कमेंट करके एक बात बता दो, क्या यहां पर, क्या यहां पर इन तीनों में कोई सी भी दो आपकी आंखों को ऐसी दिखाई दे रही है जिसका योगफल मिलाकर सात बन जाए? जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे, क्या इनमें कोई सी भी दो ऐसी दिखाई दे रही है जिनका योगफल आपस में मिलाकर सात बन जाए? अगर नहीं दिखाई दे रही है, अगर नहीं दिखाई दे रही है तो इसका मतलब हुआ ये मानक पासा है, ये मानक पासा है। और इसने साफ साफ लिख रखा है मानक पासे में सभी, भैया सभी, हाँ जी सभी विपरीत सतहों का योगफल कितना होगा? सात होगा, सात होगा, सात होगा। अब एक बात बताओ, अब मुझे एक बात बताओ, जो ये एक है तो एक के विपरीत कोई आदमी पूछने लग जाए तो मुझे बता दो एक के विपरीत क्या होगा? सर एक के विपरीत छह होगा। छह क्यों होगा भैया? अगर ऊपर एक बैठेगा, मुझे पता है ऊपर और नीचे का योगफल सात है, तो ये बताओ जब ऊपर एक आएगा तो मैं यही तो बोलूंगा नीचे छह आएगा, तभी तो एक और छह मिलकर कितना बनेगा? सात बनेगा। अगर मैं बात करूं दो के विपरीत, जल्दी से बता दो दो के विपरीत कितना आएगा? पांच आएगा। बहुत शानदार, बहुत शानदार।
तो तीन के विपरीत कितना आएगा? तीन के विपरीत चार आएगा। बोलेंगे कितना आएगा? चार आएगा। मैंने कहा एक के विपरीत छह, दो के विपरीत पांच, तीन के विपरीत चार। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब मुझे एक बात बताओ दोस्तों, अब मुझे एक बात बताओ, अगर एक के विपरीत छह है तो छह के विपरीत कितना है? सर छह के विपरीत एक हो जाएगा। दो के विपरीत पांच, तो पांच के विपरीत दो, तीन के विपरीत चार, चार के विपरीत तीन। बोलो भाई मजा आ रहा है कि नहीं? समझ में आ रहा है कि नहीं? बहुत शानदार, बहुत ही शानदार। अब हमारी समझ में एक बात आ रही है, अब हमारी समझ में एक बात आ रही है, और वो बात ये आ रही है, वो बात ये आ रही है कि सर सामान्य पासा और मानक पासा देखना तो बहुत आसान हो गया। कैसे? सबसे पहले पेपर में सवाल आते ही, सबसे पहले पेपर में सवाल आते ही एक बात चेक करनी है कि दिया हुआ पासा सामान्य है अथवा मानक है। भैया कैसे चेक करेंगे? बस सीधी सी बात बताई तो थी, अगर दोनों का योगफल नजदीक का सात बन जाए तो सामान्य है, और ना बने तो मानक है, ना बने तो मानक है। एक और बात, मानक पासे की सभी विपरीत सतहों का योगफल कितना होगा? सात होगा। बहुत बढ़िया। लेकिन अब एक बात मेरी समझ में आ रही है, मुझे एक बात बताओ, यहां पर मैंने कहा, यहां पर मैंने कहा नंबर जोड़ के देख लो दोनों को सात बन जाना चाहिए, लेकिन यहां पर तो चलो मैंने नंबर जोड़ लिए, यहां पर तो चलो मैंने नंबर जोड़ लिए, लेकिन एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, ऐसा भी तो हो सकता है यहां नंबर की जगह ए बी सी डी नजर आ जाए। बोलेंगे क्या नजर आ जाए? ए बी सी डी नजर आ जाए, तो मैं तो भैया फंस जाऊंगा। कैसे करेंगे? ध्यान से देखो। अगर मान के चलो, मान के चलो पासे में, पासे में यहां पर नंबर दिखाई ना दे और यहां पर दिखाई दे, केवल ए दिखाई दे, बी दिखाई दे और यहां सी, थोड़ा साफ सा बनाई देता हूं जो आपको बिल्कुल स्पष्ट दिखे। तो मुझे एक बात बताओ, अगर पासे में यहां पर ए दिखाई दे, यहां पर बी दिखाई दे, यहां पर सी दिखाई दे, बहुत बढ़िया। तो अब ये बताओ, अब मैं तो फंस जाऊंगा ऐसे केस में, अब मुझे कैसे पता चलेगा ये सामान्य पासा है कि मानक पासा है? अब मुझे कैसे पता चलेगा ये सामान्य पासा है कि मानक पासा है? यहां तो मामला फंस जाएगा। लेकिन अब एक बात सुनो ध्यान से, अब एक बात ध्यान से सुनो, यहां बच्चे, बहुत सारे बच्चे क्या लॉजिक लगाते हैं भाई, बहुत सारे बच्चे कहते हैं भैया क्या हो गया, भैया क्या हो गया, हम यहां एक काम कर लेंगे, ए पे एक मान लेंगे, बी पे दो मान लेंगे, सी पे तीन मान लेंगे। मेरे भाई ऐसे नहीं मानते, ध्यान से सुनो, मेरे भाई ऐसे नहीं मानते, ध्यान से सुनो। चलो एक परसेंट मान ली कि यहां तो तुम एक दो तीन मान लोगे, चलो मैंने तुम्हारी बात मान ली, यहां तुम एक दो तीन मान लोगे क्योंकि तुम सुपर से ऊपर हो, ये पता है मुझे। तो ये बताओ यहां कैसे मानोगे फिर, यहां देखते रहिए अभी, यहां कैसे मानोगे? स्टार, हेज, ट्रायंगल। अब बताइए यहां कैसे मानेंगे? यहां तो टम्पू पलट जाएंगे। बात समझ में आ रही है ना? यहां एक दो तीन कैसे मानेंगे? नहीं मान पाएंगे। अब एक बात बताओ, अगर ऐसा आ जाए, ये भी ना आवे और ये चीज आ जाए, क्या यहां लिख दे लाल, लाला मत समझिए ये लाल है, लाल, ये है हरा, हरा और ये है पीला। अब भैया अब कैसे मानेंगे? अब तो मामले फंसते चले गए। सर इसका मतलब एक बात आई कि यहां पर ये बात हम ये कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि पासे में हमेशा अंक ही आए ये आवश्यक तो नहीं है। पासे में हमेशा अंक ही आए ये आवश्यक तो नहीं है। बच्चे पासे में ती पांच चीजें आ सकती हैं, पांच। नंबर एक, आपको एबीसीडी दिखाई दे सकती है, आपको कोई चिन्ह दिखाई दे सकते हैं, आपको कलर के नाम, रंगों के नाम दिखाई दे सकते हैं। इनके अलावा दो चीजें क्या, एक तो तुम्हारे अंक बच गए, क्या बच गए? एक तो तुम्हारे अंक बच गए और एक तुम्हारा बच गया बिंदु। क्या बच गया? बिंदु बच गया। तुम्हें पता है कि अंक और बिंदु दोनों ही गिने जा सकते हैं। भाई अगर मैं यहां पांच लिख दूं, ये तो गिनने की आवश्यकता क्या, खूब पता है पांच लिख रही है। और मैं यहां पर बोलूं कि यहां पर ये दो बिंदु लग रहे हैं, तो ये भी तो गिने जा सकते हैं, ये दो बिंदु हैं। अब मेरी एक बात ध्यान से सुन लेना, मेरी एक बात ध्यान से सुन लेना, जब भी आपके पास अंकों और बिंदुओं को छोड़कर, ध्यान से देखना, जब भी आपके पास, जब भी आपके पास, जब भी आपके पास अंक और बिंदुओं को छोड़कर कभी एबीसीडी यानी अक्षर दिखाई दे, या आपको कोई चिन्ह दिखाई दे, या आपको दिखाई दे कौन, आपको दिखाई दे। दोस्तों बारह सौ का टारगेट पूरा होने में बस दस बच्चों की कमी रह गई है, और दोस्तों आप चाहोगे तो यह भी कंप्लीट हो जाएगा। बहुत शानदार, आप चाहोगे ये भी कंप्लीट हो जाएगा। आप लोग ये बता रहा हूं, ताकत हो मेरी ताकत, क्योंकि आप लोग जब तक साथ हैं सब कुछ बढ़िया रहेगा। और दोस्तों मुझे उम्मीद है कि बारह सौ के पार अगले पांच मिनट नहीं लगने देंगे आप। बहुत शानदार, ये संख्या घट गई भैया, मैंने बढ़ने की उम्मीद की थी और ये संख्या घट रही, कोई बात नहीं है, रुक जाओ भाई। तो बात क्लियर है ना इतनी? जब भी आपको ये स्थिति दिखाई दे, आपको जब भी अक्षर दिखाई दे, चिन्ह दिखाई दे, या हरा पीला नीला, कभी भी इनको ये चेक करने की जरूरत नहीं है कि ये पासा सामान्य है कि मानक है, चेक करने की आवश्यकता नहीं है। हमेशा ध्यान रखना, ये पासे हमेशा और हमेशा सामान्य पासे की श्रेणी में आएंगे बिना चेक करे। स्क्रीनशॉट ले लेना इस बात को, कहीं लिख के छाप लेना, सामान्य पासे होंगे ये सब, ये सब सामान्य पासे होंगे।
चेक करने की कोई आवश्यकता नहीं है। और कभी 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 यहां पर ना, या कभी कभी यहां पर यह चीज पूछ ली जाती है। कौन सी चीज? कभी कभी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, कभी कभी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा पासा मानक पासा है। चार पासे बना के दे देगा, चार पासे बना के दे देगा और पूछेगा कौन मानक है। कभी कभी सामान्य भी पूछ लेता है। दोस्तों ये ये हमेशा ध्यान रखना, इनको तो चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ये सामान्य पासे होते हैं। बहुत बढ़िया, ये कैसे पासे होते हैं? सामान्य पासे होते हैं। आगे चल रहा हूं, क्या अब मैं अगले पॉइंट पे जा सकता हूं? जल्दी से बताएंगे, क्या मैं अगले पॉइंट पर जा सकता हूं? मैंने अभी तक कितना पढ़ाया जरा उसे रिवाइज कर लेते हैं। मैंने अभी तक कितना पढ़ाया जरा उसे रिवाइज कर लेते हैं। बहुत शानदार, बहुत शानदार, ध्यान से देखें। मैंने अभी तक क्या पढ़ाया आपको? सबसे पहले मैंने पढ़ाया था पासा दो। मैंने पहला पॉइंट लिखवाया, किसी भी पासे में कुल छह सतह होती हैं, किसी भी पासे में कुल छह सतह होती हैं, ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं और बाएं। बहुत बढ़िया। दूसरा पॉइंट था, किसी भी एक सतह के विपरीत केवल एक ही सतह होती है, जबकि शेष बची हुई चारों सतह उस सतह की पड़ोसी सतह होती है। बहुत शानदार। दूसरा पॉइंट क्या था? दूसरा पॉइंट था, पासे में कभी भी दो विपरीत सतह ना तो एक साथ दिखाई देती है ना ही एक साथ छिपती है। बहुत बढ़िया। अगला पॉइंट क्या था? पासे के कुल दो प्रकार के होते हैं, पासे के कुल दो प्रकार होते हैं। नंबर एक सामान्य पासा, जिसे हम साधारण पासा या गैर मानक भी बोल देते हैं, और दूसरा क्या था? दूसरा था मानक पासा। क्या यही बात बताई थी? अगला पॉइंट क्या था? फिर मैंने तुम्हें सामान्य पासे की परिभाषा बता दी। क्या परिभाषा? ऐसा पासा जिसकी किन्हीं दो नजदीकी सतहों का योग सात होता है, सामान्य पासा कहलाता है। यानी जैसे यहां पर तीन और चार मिलकर सात बन रहे हैं। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पॉइंट क्या था? यह था मानक पासा, ऐसा पासा जिसकी कोई भी नजदीकी सतहों का योग सात ना हो, मानक पासा कहलाता है। लेकिन मानक पासे में सभी विपरीत सतहों का योग सात होता है। उदाहरण मैंने यहां पर लिख दिए थे, तो यहां पर एक के विपरीत छह, दो के विपरीत पांच, तीन के विपरीत चार। पिछली बार यूपी पुलिस के पेपर में तीन क्वेश्चन आए थे हर एक शिफ्ट में dice से, ध्यान रखना। कल की क्लास में मैं आपको प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन कराऊंगा, टेंशन नहीं लेनी है। कल की क्लास में मैं आपको dice से जितने भी यूपी पुलिस और जेल वार्डन के पेपर में ये सभी क्वेश्चन आए थे वो सब मैं आपको करा रहा हूं, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ध्यान से देखेंगे ये। अगला पॉइंट क्या था? अक्षर दिखाई दे, चिन्ह दिखाई दे या कलर दिखाई दे, सामान्य पासे की श्रेणी में आते हैं, सामान्य पासे की श्रेणी में आते हैं। बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट ध्यान से देखेंगे क्या है। अगला पॉइंट, सामान्य पासे को हल करने के नियम। हेडिंग लिखेंगे सामान्य पासे को। मानक पासे को तो हल करने की जरूरत है ही नहीं, मानक पासे में तो सभी विपरीत सतहों का योगफल सात बनेगा। अब ध्यान से देखो, सामान्य पासे को, हेडिंग लिखेंगे बच्चे, सामान्य पासे को हल करने के नियम। कैसे हल करें, कैसे हल करें भैया सामान्य पासे को हल करने के नियम। हमें कैसे पता चले कि सामान्य पासे में विपरीत कौन बनेगा? ध्यान से सुनेंगे और लिखेंगे नियम नंबर एक, और पहले नियम का नाम है निकटतम का नियम। छापेंगे कॉपी में जल्दी से। पहला नियम और नियम का नाम है निकटतम का नियम, निकटतम का नियम। अगर ये तीन नियम आप जान गए तो सवाल बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। निकटतम का नियम देखेंगे क्या है। जब पासे की, जब पासे की दोनों स्थितियों में, छापेंगे इस बात को, जब पासे की दोनों स्थितियों में, दोनों स्थितियों में एक अंक समान हो, एक अंक समान हो, कितने अंक समान हो? एक अंक समान हो। जब पासे की दोनों स्थितियों में एक अंक समान हो, जबकि, जबकि समान अंक के, समान अंक के विपरीत ही पूछा जाए, जबकि समान अंक के विपरीत ही पूछा जाए, किसके विपरीत? समान अंक के विपरीत ही पूछा जाए, तो ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में वह अंक, वह अंक प्रश्न का उत्तर होगा, प्रश्न का वह अंक प्रश्न का उत्तर होगा जो कि, जो कि, जो कि दोनों स्थितियों में से, दोनों स्थितियों में से, में से अभी तक, अभी तक गायब है। एक उदाहरण दूंगा, सब बातें क्लियर हो जाएंगी, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ध्यान से देखेंगे मैंने क्या लिखा है, ध्यान से देखेंगे।
बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। मैंने कहा निकटतम का नियम यह कहता है जब पासे की दोनों स्थितियों में से, दोनों स्थितियों में एक अंक समान हो, कितने अंक? एक अंक। जबकि समान अंक के विपरीत ही पूछा जाए तो ऐसी स्थिति में वह अंक प्रश्न का उत्तर होगा जो कि दोनों स्थितियों में से अभी तक गायब है, अभी तक गायब है। ध्यान से देखो, अब ध्यान से देखो, मुझे एक बात बताओ जल्दी से, केवल वो लोग थम्स अप करेंगे जो प्रॉपर नोट्स बना रहे हैं। मुझे वो लोग थम्स अप करके बताओ जो नोट्स बना रहे हैं, क्योंकि ये तो आप भी समझ रहे होंगे बिल्कुल नोट्स के हिसाब से ही पढ़ा रहा हूं मैं, बिल्कुल नोट्स के हिसाब से ही पढ़ा रहा हूं। जल्दी से बताओ कितने लोग इस नोट्स बना रहे हैं, बताएंगे एक बार जल्दी से, कितने मेरे दोस्त, कितने मेरे भाई बहन इस समय नोट्स बना रहे हैं। बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया भाई। जल्दी से बताएंगे क्या ये तरीका एकदम नोट्स बनाने के लिए बढ़िया रहेगा? जल्दी से ये बता दो, क्या ऐसा तरीका नोट्स बनाने के लिए एकदम प्रॉपर रहेगा, बढ़िया रहेगा? जल्दी से बताएंगे एक बार सभी लोग। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इसका मतलब बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं जो इस समय नोट्स बना रहे हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन भाई, बहुत बेहतरीन। अब ध्यान से देखेंगे, एक मिनट, बहुत बढ़िया भाई। एक बार ना आप थोड़ा सा इन्हें उतारेंगे, मैं एक बार थोड़े से इसे एक बार ठीक करा लेता हूं, इसमें थोड़ी सी गड़बड़ आ गई है, बस कहीं नहीं जाइएगा, बस केवल 20 सेकंड देना मुझे, 20 सेकंड, केवल 20 सेकंड मांग रहा है तुम्हारा भाई। जल्दी करेंगे भाई एक बार। हो गए, वहीं से हो गए। चलो भाई, आवाज आ रही होगी आपको, एकदम आवाज आ रही होगी। चलो बहुत बढ़िया। अब ध्यान से सुनेंगे। तो मैंने कहा जब पासे के दोनों स्थितियों में एक अंक समान है, जबकि समान के ही विपरीत पूछे, तो ध्यान से समझ लेना ऐसा अंक आंसर होगा जो अभी तक गायब है। एक उदाहरण देखेंगे ध्यान से, उदाहरण से सब कुछ बातें समझ में आएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने पासे की दो स्थितियां बनाई, मैंने पासे की दो स्थितियां बनाई, ध्यान से देखेंगे ये दो स्थितियां यहां पर आपको दिखाई दे रही होंगी। अगर मैं यहां पर लिखूं दो, यहां पर मैं लिखूं एक और यहां पर मैं लिखूं पांच, यहां पर मैं लिखूं छह, यहां पर मैं लिखूं पांच और यहां पर मैं लिखूं, यहां पर मैं लिखूं कितना, मैं यहां पर तीन लिख दूं। अब मुझे एक बात बताओ, ये जो पासा है, ये जो पासा है और मैं यहां पर पांच के ही विपरीत पूछूं, दोनों में कॉमन कौन है? सर दोनों में, सर दोनों में कौन कॉमन है? पांच कॉमन है। सर इन दोनों में पांच कॉमन है। बहुत बढ़िया, अगर पांच कॉमन है और पांच के ही विपरीत पूछा जाए, परिभाषा चीख चीख कर बस एक ही बात कह रही है कि जब एक कॉमन हो और कॉमन के ही विपरीत पूछे तो वह अंक प्रश्न का उत्तर होगा जो दोनों में से अभी तक गायब है। बोलो क्लियर है? अब एक बात बताओ, यहां पर एक भी मौजूद है, दो भी है, तीन भी है, चार, चार ना है भैया, अरे भैया चार ना है, चार ही आंसर लगा दो तो क्या दिक्कत आ रही है? इस सवाल का आंसर क्या होगा? चार होगा। क्यों होगा भैया? चार की तो कमी रह गई है, जिसकी कमी है वही आंसर है, जिसकी कमी है वही प्रश्न का उत्तर होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जल्दी से बताओ क्या बात समझ में आई? बहुत बढ़िया। तो पहला नियम क्या कह रहा है? जब पासे की दोनों स्थितियों में एक अंक समान हो, समान के ही विपरीत पूछे तो जो दिखाई नहीं दे रहा वही आंसर है। अब चलते हैं नियम नंबर दो की ओर। अब चलते हैं नियम नंबर दो की ओर। नियम नंबर दो कब लगाएंगे? अब देखो ये नियम तो बेचारा तब काम करेगा जब जो कॉमन है उसी के अपोजिट पूछे, लेकिन अब जो नियम अगला है वो कहां कहां काम करेगा, उसमें कुछ भी पूछ ले, छूट पट्टी है पेपर वाले की, कुछ भी पूछ ले, सबके आंसर देंगे, सबके आंसर। लिखियो अगला नियम। अगला नियम देखेंगे क्या है। अगले नियम का नाम लिखेंगे ब्रह्मास्त्र का नियम। अगले नियम का नाम लिखेंगे ब्रह्मास्त्र का नियम। ये ब्रह्मास्त्र का नियम कैसा नियम भैया? ये भी कोई नियम होवे भैया? इसकी खास बात यह है कि जिसके विपरीत पूछेगा उसका तो आंसर बताएगा ही बताएगा, और जिसके विपरीत ना हो, मतलब जिसके विपरीत पूछेगा उसका तो आंसर बताएगा, और जिसके विपरीत नहीं पूछेगा उसका भी आंसर बताएगा। तो हो गया कि नहीं हो गया ब्रह्मास्त्र का नियम? आ जाओ, क्या कह रहा है, क्या कह रहा है, ध्यान से देखेंगे। शेखर शर्मा कह रहे हैं सर वास्तव में यकीन करो आप जैसा reasoning का टीचर नहीं मिला। शेखर शर्मा बहकाने में बहुत तगड़े हैं, बहकाओ बेटा बहकाओ, मास्टर बहकाओ, बस ऐसे ही खुश करते रहे करो, लाइक वाइक तो करे करो मत, एक बार लाइक करोगे तभी तो पता चलेगी। लाइक करेंगे एक बार सभी लोग, बहुत बढ़िया। तो मैंने कहा ब्रह्मास्त्र का नियम क्या कह रहा है, आ जाओ। ब्रह्मास्त्र का नियम कहता है जब पासे की, ध्यान से लिखेंगे सभी दोस्त, जब पासे की दोनों स्थितियों में, जब पासे की दोनों, जब पासे की दोनों स्थितियों में, दोनों स्थितियों में एक अंक समान हो, एक अंक, कितने अंक? केवल एक अंक, केवल एक अंक समान हो, जबकि जबकि किसी भी अंक के विपरीत पूछे, जबकि किसी भी अंक के, किसी भी अंक के विपरीत पूछे, कुछ भी पूछ ले बेटा, कुछ भी, सब बता देंगे अब की बार हम, किसी भी अंक के विपरीत पूछे तो ऐसी स्थिति में, तो ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में, तो ऐसी स्थिति में, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो मैंने कहा जब पासे की दोनों स्थितियों में एक अंक समान हो जबकि किसी भी अंक के विपरीत पूछे, तो ऐसी स्थिति में पासे को, पासों लिखेंगे दोनों को, यानी पासों को समान अंक से, समान अंक से प्रारंभ करके, प्रारंभ करके घड़ी की दिशा में, घड़ी की दिशा में घुमा देते हैं, घड़ी की दिशा में घुमा देते हैं। अब पॉइंट की बात पर आएंगे, क्या पॉइंट है ध्यान से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे क्या पॉइंट है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो ध्यान से देखना, अगर मैं यहां इसका उदाहरण लिखूं, उदाहरण के तौर पर, उदाहरण के तौर पर जब मैं पासे की दो स्थितियां बनाऊंगा, जब मैं पासे की दो स्थितियां बनाऊंगा, अब मेरी बात गौर से सुनना, मान के चलो ये दो है, ये एक है, ये पांच है। यहां मैंने कहा ये ये मैंने कह दिया, ये मैंने कह दिया कि ये पांच है, ये तीन है और ये छह है। अब ध्यान से देखो नियम क्या कहता है, सभी लोग बहुत शानदार तरीके से देखेंगे और समझ में आ जाएगा तब लाइक करेंगे, नहीं तो बिल्कुल भी लाइक नहीं करेंगे। ध्यान से देखो, मुझे यह बताओ इन दोनों स्थितियों में एक अंक ऐसा होगा जो समान है। समान का मतलब वो है जो कि दोनों जगह मौजूद है, तो वो अंक कौन है? सर यहां पर भी पांच मौजूद है और सर यहां पर भी पांच मौजूद है, इसका मतलब पांच नंबर कॉमन है, पांच नंबर कॉमन है। हमें क्या करना है देखो, एक बात बताओ, पांच के विपरीत पूछता तो डायरेक्ट मैं बता देता कि चार आंसर है, क्योंकि यहां तो पहला नियम ही काम कर देता। लेकिन मान के चलो ये पांच के विपरीत नहीं पूछ रहा, ये कुछ और पूछ रहा है, पूछने दो, कोई बात नहीं। अब ध्यान से देखना, सबसे पहले जो भी कॉमन है उसे लिख लो। इस पांच को उठाकर मैंने ये लिख लिया और इस पांच को उठाकर मैंने ये लिख लिया। बोलो इतना काम हो जाएगा। अब जब पांच से ये कह रहा है तो ऐसी स्थिति में पासे को समान अंक से प्रारंभ करके घड़ी की दिशा में घुमा देते हैं। अब मैं इसे घड़ी की दिशा में घुमाऊंगा। पांच से बताओ, मेरी घड़ी बताइए ऐसी तो चले भैया, पांच से जब घड़ी ऐसे चलेगी तो क्या मिलेगा? दो मिलेगा भैया। तो यहां पांच के बाद चुपचाप दो लिख लेंगे, बात क्लियर है। और जब दो से चलेंगे तो क्या मिलेगा? एक मिलेगा, यानी दो से चलकर एक लिख लेंगे। क्या मेरे दोस्त, मेरे भाई बहन इतना काम कर पाएंगे? बहुत बढ़िया। जब मैं आगे देखेंगे, जब मैं आगे देखूंगा तो यहां अब इस पांच को उठाओ, पांच से घड़ी की दिशा में चलो, ये कितना है? तीन, तो पांच से तीन लिख लो और तीन से चले तो कितना है? छह, तीन से छह लिख लो। बोलो क्या इतना काम हम कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, इतना काम तो बिल्कुल कर सकते हैं। पांच से चला दो, दो से चला एक, घड़ी की दिशा में पांच से दो, दो से एक, पांच से दो, दो से एक, पांच से तीन, तीन से छह, पांच से तीन, तीन से छह। अब एक बात बताओ, अब मुझे एक बात बताओ, पांच के सामने पांच दिखाई दे रही है, अच्छी सी ना लग रही ना, अच्छी सी ना लग रही, क्योंकि पांच पांच दो बार थोड़ी आएगा। यहां पे एक पांच है तो शहीद कर दो, यानी काट दो, और यहां इसकी जगह वो नंबर लिखो जिसकी अभी कमी चल रही है। कौन सा नंबर ऐसा जो अभी तक गायब है? चार, यानी यहां लिखो चार। यकीन मानो दोस्तों, आपसे यदि यह पूछेगा कि पांच के विपरीत क्या है तो आंसर आएगा चार, जो भी सामने वाला है। आपसे पूछेगा, आपसे पूछेगा दो के विपरीत तो आंसर आएगा तीन, और एक के विपरीत पूछेगा तो आंसर आएगा छह। बात बताओ समझ में आई या नहीं आई? बात बताओ समझ में आई? पांच के विपरीत चार, दो के विपरीत तीन, एक के विपरीत छह, कुछ भी पूछ ले कोई दिक्कत नहीं है। हर एक कंडीशन के लिए तैयार है दोस्तों, हर एक कंडीशन के लिए तैयार है दोस्तों। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब मुझे एक बात बताओ, दूसरे शब्दों में एक बात बोलूं तो अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अब मेरी बात ध्यान सुनना। कुछ लोगों के मन में अब एक डाउट आया होगा कि सर, कुछ लोगों के मन में एक डाउट आया होगा, सर जी यूं बताओ, अभी आपने इसे क्लॉकवाइज घुमाया था यानी घड़ी की दिशा में, अगर हम इसे घड़ी की विपरीत दिशा में घुमा दें तो क्या कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत ना है। आप इन्हें घड़ी की दिशा की जगह, बात ध्यान से सुनेंगे सभी लोग, कमेंट रोक देंगे, आप इनको घड़ी की दिशा की जगह घड़ी की विपरीत दिशा में भी घुमा सकते हैं, सवाल बिल्कुल गलत नहीं होगा। लेकिन ध्यान रखना, एक बात ध्यान रखना दोस्तों, यदि पहला पासा घड़ी की दिशा में घुमाया है, तो दूसरा पासा भी घड़ी की दिशा में घुमाया जाएगा, और पहला पासा घड़ी की विपरीत दिशा में घुमाया गया है तो दूसरा पासा भी घड़ी की विपरीत दिशा में ही घुमाया जाएगा। इस बात को ध्यान रखना। आप इसे क्लॉकवाइज घुमाओ या एंटी क्लॉकवाइज घुमाओ, वो आपका मैटर है, लेकिन मेरी एक बात याद रखना, जो भी घुमाओ दोनों ने एक जैसे ही घुमाइयो, दोनों ने एक जैसे ही घुमाइयो। ऐसा मत कर दियो कि ये घुमा दो क्लॉकवाइज और ये घुमा दो एंटी क्लॉकवाइज, भाई साहब टम्पू फिर पलट जाएगा। बात समझ में आ रही है ना? बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? या तो इसे क्लॉकवाइज घुमाओ या इसे घुमाओ, कैसे घुमाओ, लेकिन दोनों एक जैसे ही घूमेंगे। ऐसा मत कर दियो एक घूम रहा ऐसे, दूसरा घूम रहा ऐसे, मामला खत्म। बात आ रही समझ में? जल्दी से बताएंगे क्या बात क्लियर है? बहुत शानदार, बहुत ज्यादा शानदार, अभी तक सब कुछ समझ में आ रहा होगा। अब मैं आपको लेकर चल रहा हूं नियम नंबर तीन की ओर। नियम नंबर तीन की ओर। नियम नंबर तीन कहता है, नियम नंबर तीन है उभयनिष्ठ का नियम। जल्दी से लिखेंगे नियम नंबर तीन क्या है। नियम नंबर तीन उभयनिष्ठ का नियम। बहुत बढ़िया। उभयनिष्ठ का नियम क्या कहता है भैया, जरा इसे समझ लो। उभयनिष्ठ का नियम क्या कहता है इसे भी समझेंगे। यदि पासे की, उभयनिष्ठ को इंग्लिश में बोलते हैं डबल कॉमन रूल, नाम से समझ गए होंगे, इसका मतलब यहां पर दो कॉमन आएंगे। उभयनिष्ठ का नियम कहता है यदि पासे की, यदि पासे की दोनों स्थितियों में, यदि पासे की दोनों स्थितियों में, यदि पासे की दोनों स्थितियों में दो अंक समान है, दोनों स्थितियों में दो अंक समान है, कितने? दोनों स्थितियों में दो अंक समान है, दो अंक समान है, जबकि जबकि शेष बचे हुए, जबकि शेष बचे हुए तीसरे अंक के विपरीत पूछा जाता है। तीसरे अंक के, तीसरे अंक के विपरीत पूछा जाता है। तो ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में दोनों समान अंकों को, दोनों समान अंकों को आपस में आपस में एक दूसरे से एक दूसरे से काट देते हैं, काट देते हैं, जबकि जबकि शेष बचे हुए शेष बचे हुए शेष बचे हुए अंकों को एक दूसरे के एक दूसरे के विपरीत कर देते हैं, एक दूसरे के विपरीत कर देते हैं। बहुत शानदार पॉइंट है और यकीन मानिए कि यह सबसे खतरनाक पॉइंट है जो कि आपको केवल और केवल आपको केवल और केवल दो सेकंड से पहले आंसर देगा, दो सेकंड से पहले आंसर देगा। ध्यान से देखेंगे ये क्या पॉइंट है, उदाहरण के माध्यम से समझेगा। मुझे बताओ, मैंने पासे की दो स्थिति बना दी, मैंने पासे की वास्तविकता के अनुसार दो स्थिति बना दी। मैंने लिखा यहां चार एक तीन, यहां पर मैंने लिख दिया एक चार पांच। बहुत बढ़िया। सबसे बड़ी बात ध्यान से देखना, सबसे बड़ी बात ध्यान से देखना, जब आप इस पासे को कर रहे होंगे तो आपसे यह बताओ कि यहां पर एक के विपरीत कितना है, चार, और चार मतलब एक और चार क्या है, पड़ोसी, तो यहां भी तो एक और चार पड़ोसी हैं। सर इसका मतलब यहां एक और चार पड़ोसी है, यहां एक और चार पड़ोसी है। बच्चे एक बात ध्यान से समझ लो, एक बात ध्यान से समझ लो, ऐसी स्थिति में एक बात ध्यान रखना, जब कभी आपसे ऐसी बात पूछी जाए तो बस एक काम ध्यान रखना, जो दो आपस में, जैसे तुमसे बोले, जैसे पासे की मान चलो चार स्थिति आ जाए, तुमसे बोले पांच के विपरीत बताओ, तो तुम्हारा सबसे पहला काम है ये देखो पांच के पास क्या क्या दिखाई दे रहा है। पांच के पास एक दिखाई दे रहा है और चार दिखाई दे रहा है। फिर ये देखो कि एक और चार कहां दिखाई दे रहा है, एक और चार यहां भी तो है। अगर दो कॉमन है तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे बच्चे, ये दोनों आपस में कट जाएंगे। तो ये बताओ जब एक और चार आपस में कट गए तो यहां कौन बचा, पांच, और यहां कौन बचा, तीन। इसका मतलब ये हुआ पांच के विपरीत पूछेगा, पांच के विपरीत पूछेगा तो क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। इन सबका तुम्हें पता है कब फायदा होगा, जब मैं कल की क्लास में आपको यूपी पुलिस के पुराने पेपर दिखा रहा हूंगा।
और यह दिखा रहा हूं कि dice के कैसे कैसे क्वेश्चन आए हैं। कल बिल्कुल कल बिल्कुल प्रीवियस ईयर ही हम कर रहे होंगे। जल्दी से थम्स अप करके बता दो, कल प्रीवियस ईयर के लिए आप तैयार हैं, पुराने सवाल और नए पैटर्न के सवालों के लिए आप तैयार हैं दोस्तों। एक बार जल्दी से थम्स अप करेंगे, सारी बातें आपकी समझ में आ गई होंगी। मैंने कहा पांच के विपरीत आंसर आएगा तीन, पांच के विपरीत कितना होगा? तीन होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन, बहुत शानदार। अब ध्यान से देखेंगे, पांच के विपरीत तो तीन हो गया। अगले पॉइंट को ध्यान से देखेंगे, अगला पॉइंट क्या है। अब यहां पर कभी-कभी बच्चे ये देख लेते हैं, बच्चे ये देख लेते हैं कि सर यहां पर ओपन dice भी तो होता है, और ये वास्तविकता है कि आज की तारीख में क्वेश्चन वो ज्यादा आ रहे हैं जिसमें ओपन dice से क्लोज dice पूछता है और क्लोज dice से ओपन dice पूछता है। फिलहाल इनमें तो मुझे अपोजिट निकालने आ गए, कोई दिक्कत नहीं है। अपनी कॉपी पर छापेंगे ओपन dice क्या होता है सर देखेंगे, अपनी कॉपी पर लिखेंगे खुला पासा यानी कि ओपन dice, अपनी कॉपी पर लिखेंगे ओपन dice, हिंदी में बोलेंगे खुला पासा। ध्यान से देखेंगे, केवल और केवल छह सवाल लिखूंगा बोर्ड पर, और भाई साहब इन छह सवाल में से तीन सवाल आए हैं पिछली बार यूपी पुलिस में। अब ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों, अब ध्यान देने वाली बात यह है कि एक सवाल दो नंबर का है तो तीन दूनी छह नंबर का सवाल है। एक बार जल्दी से मेरे साथ साथ बनाएंगे, सभी को मेरे साथ साथ बना लेंगे। मैं आपको कुछ समझाना चाह रहा हूं, यहां पर एक बार जल्दी से सभी स्थितियों को मेरे साथ साथ बनाएंगे कि क्या क्या स्थितियां हो सकती हैं, क्या क्या स्थितियां हो सकती हैं। यहां पे मैंने लिखा चार, एक, दो, तीन और यहां मैंने लिखा पांच और यहां मैंने लिखा छह। ये पहला पासा बना। पहले छह पासे बना लेते हैं, उसके बाद देखेंगे कि क्या करना है, कैसे तरीका है, कैसे हम जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। पहले जल्दी जल्दी मेरे साथ बना लेंगे। अब ध्यान से यहां क्या लिखेंगे, A B C D E और यहां पर है एफ। बहुत बढ़िया, ऐसे यहां पर बनाएंगे। जब यहां पर मैं स्थितियां बना रहा हूंगा तो यहां पर स्थितियों में कैसे बनाऊंगा, यहां पर इसे यहां लिखूंगा और ये बॉक्स यहां जाएगा। तो मैंने यहां लिखा चार एक दो तीन छह पांच। जब मैं यहां पर इसे लिखूंगा तो यहां पर देखेंगे ध्यान से, कॉपी कर लो भैया जल्दी जल्दी, सभी लोग कॉपी जरूर कर लेना ताकि आप लोग पेपर टाइम पर नोट्स बढ़िया तरीके से रिवाइज कर सको। यहां मैंने लिखा स्टार, यहां मैंने लिख दिया परसेंट, यहां मैंने लिखा हैज, यहां मैंने लिख दिया एट द रेट, यहां मैंने लिख दिया ट्रायंगल और यहां लगा दिया यहां लगा दिया मैंने ये क्वेश्चन मार्क का निशान। ध्यान से देखो, जबकि मैंने यहां पर बनाया, यहां पर मैं बना रहा हूंगा दो स्थितियां। अब एक बात ध्यान से सुनने लायक है, सर यहां पर हम कैसे अपोजिट निकाल रहे होंगे, सर यहां पर हम किस प्रकार से अपोजिट निकाल रहे होंगे, बस एक नियम बताऊंगा और एक भी सवाल आज के बाद गलत नहीं होगा। तो मैं यहां लिखूंगा दो एक तीन चार पांच छह, मैं यहां पर लिखूंगा, मैं यहां पर ए बी सी डी और यहां पर ई तथा एफ लिख दूंगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। इसका मतलब क्या है कि मैंने इन स्थितियों को लिख लिया। बहुत बढ़िया। अब ध्यान से देखेंगे, ये छह स्थितियां आपके सामने हैं, छह पासे हैं। अब यहां पर एक पल के लिए भूल जाओ और केवल और केवल मैं जो यहां पर सिखा रहा हूं इसे देखो, इसे देखना जो मैं यहां पर सिखाने जा रहा हूं। अगर मैं यहां, अभी इनको भूल जाओ एक पल के लिए, स्क्रीनशॉट ले लो, चलो जल्दी से एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। और अब मैं जो यहां पर बना रहा हूं केवल उन स्थितियों को देखेंगे ध्यान से। बहुत बढ़िया। मैं अगर यहां पर जैसे मैंने लिखा दो एक, यहां मैंने तीन लिख दिया, यहां छह, यहां पांच, यहां पर चार। मुझे एक बात बताओ, अगर मैं बोलूं कि मैं दो नंबर पे बैठा हुआ हूं, इनकी हमेशा के लिए ट्रिक है, हमेशा के लिए बता रहा हूं, यही काम करेगी। अगर मैं बोलूं कि मैं यहां दो नंबर पे बैठा हूं तो दो नंबर से सीधी रेखा में ही चलना है, यानी कैसे दौड़ना है, बिल्कुल सीधा दौड़ना है, बिल्कुल सीधा दौड़ना है। जब मैं दो से चलूंगा तो ये बताओ ऊपर जाऊंगा तो क्या मुझे कुछ मिलेगा? केवल यहां देखो आप, यहां ध्यान मत दो, केवल यहां पर आओ। क्या मैं जब दो से ऊपर जाऊंगा तो क्या मुझे कुछ भी मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा, तो जाने में कोई फायदा नहीं है। केवल फायदा एक चीज में कि दो से नीचे आओ। दो से जब चलूंगा तो दो के तुरंत बाद कौन सा नंबर मिलेगा? एक मिलेगा भैया। और सीधे ही चलना है, तीन की मार्ग मत भाग जाइयो, तीन साइड मत भाग जाइयो, एक एक से छह पर मत चले जाइयो, बिल्कुल सीधे ही चलना है। दो से चले तो एक मिला, इस एक को तो छोड़ दो, इस एक को तो छोड़ दो, यानी जो भी तुरंत अगला वाला मिले उसे छोड़ दो। तो ये बताओ दो से चला था, एक को चलो मैंने छोड़ दिया, उसके बाद क्या मिला सर? फिर मिला पांच। ध्यान रखना मेरे दोस्त, दो के अपोजिट पांच ही आएगा, दो के अपोजिट पांच ही आएगा। कहने का मतलब यह है जो भी तुरंत अगला मिले उसे छोड़ दो और उससे अगला जो मिले उसे पकड़ लो।
बात समझ में आ रही है? तो दो के अपोजिट पांच आया। सर एक के अपोजिट, एक से चलो, एक से अगर ऊपर को जाऊंगा तो एक से दो तो छोड़ना पड़ेगा और दो के बाद कुछ है नहीं, तो एक से पांच पे आओ, पांच से चार पे आओ, तो एक के अपोजिट क्या है? चार बनेगा, चार बनेगा। बहुत शानदार। और सर यहां पर छह के विपरीत क्या बनेगा? तीन बनेगा। छह के विपरीत क्या बनेगा? तीन बनेगा। एक बार जल्दी से थम्स अप कर दो। क्या इन सभी प्रश्नों का आंसर देने के लिए आप तैयार हैं? बहुत बढ़िया। अब इन सवालों के आंसर की ओर चलेंगे। तो मैंने बस एक बात बताई, जब एक सीधी रेखा में चलते हैं तो प्रत्येक अगले अंक को छोड़कर जो भी अगला अंक मिलता है वही हमारा विपरीत होता है, वही हमारा विपरीत होता है दोस्तों। अब मुझे एक बात बताओ, यहां पर ध्यान से देखो, जो ये चार है, चार के विपरीत क्या है? चार के विपरीत बनेगा दो, क्योंकि चार से एक पर गए तो छोड़ दो, दो पर पकड़ लो, तो चार के विपरीत क्या बनेगा? दो बनेगा। बोलो बात क्लियर है? सर यहां पर एक के विपरीत क्या है? चलो नीचे को, दो को छोड़ दो, क्या आया? तीन, तो एक के विपरीत क्या आया? तीन। बहुत बढ़िया। यहां पांच के विपरीत बताओ, चलो भैया आगे, पांच के बाद एक आया, इसे छोड़ो, एक के बाद आया छह, इसे पकड़ लो, पांच के विपरीत बन गया छह। मेरे दोस्तों क्या कोई भी दिक्कत है आपको इसमें? बोलेंगे क्या कोई भी दिक्कत है? क्लियर है भाई? बहुत बढ़िया। यहां पर देखेंगे ए, तो ए के विपरीत बताओ क्या है? सर ए के विपरीत बनेगा बी को तो छोड़ दो अगले को, बी के बाद क्या आया? सी आया, तो एक से बनेगा सी। सर यहां पर बी के बताओ, बी से चलो तो बी से सी आया, सी से कौन है? डी, तो भैया बी के अपोजिट कौन बनेगा? डी बनेगा। और सर ई का क्या बनेगा? ई से चलो सीधे तो डी मिला, डी को भैया जो भी तुरंत मिलेगा उसे तो छोड़ देते हैं। ए ई से मिला डी और डी से मिला एफ, तो ई के अपोजिट क्या बनेगा? एफ बनेगा। बोलो बात समझ में आ रही है? यहां तक सभी को एकदम समझ में आ रहा होगा। आगे चलते हैं, यहां पर एक से बताओ, एक से चले तो दो को छोड़ दो, क्या आया? तीन, तो एक के विपरीत क्या बना? तीन। दो से चलो, दो से चलो तो यहां तीन को छोड़ दो, क्या आया? छह, तो दो से क्या बनेगा? छह, और चार का क्या बचा? अब ये बताओ चार और पांच ही तो बच रहे, चार और पांच ही तो बच रहे, तो ये भी आपस में एक दूसरे के विपरीत होंगे। अब ये मत कहना भैया चार और पांच में तो सीधी लाइन का नियम लागू नहीं हो रहा, बिल्कुल मत होने दो, लेकिन अब बच भी तो केवल यही रहे और कोई विकल्प भी तो नहीं है, और कोई विकल्प भी तो नहीं है, तो चार और पांच विपरीत बनेंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन। आगे देखते हैं तो यहां पर बताएंगे इस, इस परसेंट के अपोजिट क्या है, परसेंट के अपोजिट बनेगा, यहां पर है जो तुरंत बाद मिला इसे हटाओ और एट द रेट पकड़ो, तो इसके अपोजिट आएगा एट द रेट।
और सर हैज के अपोजिट क्या आएगा? हैज के अपोजिट लगाएंगे क्या बच्चे? यहां से इसे छोड़ो तो ये आएगा ट्रायंगल, तो यहां पर आएगी वैल्यू ट्रायंगल। तब यहां स्टार के अपोजिट, अब स्टार और क्वेश्चन मार्क की तो बच गए, ये भी एक दूसरे के क्या होंगे? अपोजिट होंगे। बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार। अब एक और बात सुनो, अब मुझे एक छोटी सी बात बताइए भाई, पहले लाइक कर देंगे यार सभी लोग एक बार, जितने लोगों ने भी लाइक नहीं किया है, 2000 में थोड़ी सी कमी है, एक बार लाइक कर दो सभी लोग, बिल्कुल एकदम मजा आ जाएगा। 2000 लाइक होने चाहिए, जितनी जल्दी हो जाएंगे उतना ही बढ़िया रहेगा। बहुत बढ़िया, 2000 लाइक करो भाई पहले, जब भी पढ़ाऊंगा अब मैं। 2000 लाइक करो भाई जल्दी से करो, 50 की कमी है बस, कर दो दोस्तों जल्दी से कर दो दोस्तों। चलो भाई जल्दी से, बस 25 और रह गए। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बस एक और रह, बहुत बढ़िया हो गए भाई, बहुत एकदम, बहुत आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसका मतलब, इसका मतलब बहुत सारे ऐसे बैठे थे जिन्होंने लाइक नहीं किया था। बहुत बढ़िया, ऐसे करोगे हैं, आगे से मत करना, आगे से लाइक कर देना। अभी तो पता चली, मैं इसीलिए तो बोल रहा था कि इसका मतलब बहुत सारे ऐसे बैठे जिन्होंने लाइक नहीं किया था। चलो कोई बात नहीं, आ जाओ ध्यान से। अब ध्यान से देखो, पहले दो क्वेश्चन एक जैसे थे, सीधी रेखा का प्रयोग करके सभी के सभी अपोजिट बन गए थे। सर अगले दोनों में ये ऊपर वाले दो जोड़ा बन गए थे, लास्ट वाला हमने कहा कि ये बच गए तो ये भी अपोजिट होंगे। इस सवाल में ध्यान से देखो, जब मैं यहां एक के विपरीत निकालूंगा तो क्या आएगा सर? तीन को छोड़ दो, चार आएगा, यानी एक के विपरीत कितना आएगा? चार आएगा। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनेंगे, ध्यान से। जब मैं तीन के विपरीत पूछूंगा, अब सीधी लाइन काम नहीं करेगी यहां पे, अब यहां पर सीधी रेखा काम नहीं करेगी। जब तीन के विपरीत पूछूंगा तो हमेशा ध्यान रखना एक ही पॉइंट काम का है, एक ही पॉइंट काम का है कि दो विपरीत का आपस में कोना नहीं मिलता।
एक पॉइंट याद रखना, दो विपरीत का आपस में कोई भी जॉइंट नहीं बनता कभी भी। दो विपरीत का, भाई दो पर दो दो दुश्मनन के घरन की छत काय को मिलेंगी बताओ? बिल्कुल ना मिलेंगी। तो ये बताओ क्या तीन का विपरीत पांच हो सकता है? तीन का विपरीत पांच नहीं हो सकता, क्योंकि ये रहा तीन का बॉक्स, ये रहा पांच का बॉक्स, और इनके मिल गए कोने यहां पर ये। इसका मतलब तीन का विपरीत पांच नहीं है। अब तुम बताओ तीन का विपरीत पांच हो नहीं सकता, दो इसके बिल्कुल बराबर में, ये भी नहीं हो सकता, तो केवल छह ही तो बचा, यानी तीन का विपरीत कौन बचा? छह बचा, और दो का कौन बना? पांच बना, क्योंकि यही तो बच रहे हैं। बताओ वही समझ में आ रही है बात? सर जब मैं यहां पर करूंगा तो बी के विपरीत क्या आएगा? बी के विपरीत डी आएगा, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। सर सी के विपरीत, सी के विपरीत ई बताओगे क्या? सी के विपरीत ई नहीं आएगा, क्योंकि ये रहा सी का बॉक्स, ये रहा ई का बॉक्स, और ये मिल रहा है इनके कोने, और दो विपरीत के आपस में कोने नहीं मिलते, तो सी के विपरीत इसका मतलब ई भी नहीं हो सकता। तो सी के विपरीत जब ई नहीं हो सकता तो सी के विपरीत एफ होगा, यानी सी के विपरीत एफ होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो बचा ए और ई, ये भी एक दूसरे के विपरीत होंगे। क्या ये बात समझ में आ रही है? बहुत बेहतरीन, बहुत शानदार। दोस्तों उम्मीद है आज की क्लास आपको एकदम समझ में आई होगी। एक बार जल्दी से सभी लोग स्क्रीनशॉट लेंगे इसका, एक बार जल्दी से सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। बहुत बढ़िया, आपको सारी क्लास समझ में आई होगी। बाकी दोस्तों उम्मीद है एकदम बढ़िया। कल जो भी यूपी पुलिस के प्रीवियस ईयर होंगे वो कर रहे होंगे, और जो बहुत अच्छे अच्छे टाइप हैं हम उन्हें कर रहे होंगे। कोई भी व्यक्ति क्लास में छुट्टी नहीं करेगा। कल dice की अंतिम क्लास होगी, कल निश्चित रूप से dice खत्म कर दूंगा। केवल दो क्लास में dice ऐसा खत्म हो जाएगा, किसी भी पेपर में बैठ जाना, सवाल गलत नहीं होगा दोस्तों, आपसे वादा है। दूसरी बात, आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। एक भी एक व्यक्ति जरूर कमेंट करना, जितने भी लोग इस समय क्लास देख रहे हैं सभी लोग कमेंट करके जरूर बताना आपको क्लास कैसी लगी। बाकी मुलाकात मैं आपसे अगली क्लास में अर्थात कल शाम फिर कर रहा हूंगा, तो बाकी कल ही आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, और आप सभी के लिए ढेर सारा प्यार। ओके दोस्तों, टाटा बाय बाय।